हाय, इस वीक के इस वीक के पेमेंट वाले दूसरे वीडियो में आपका स्वागत है। चलो पहला सवाल ले रही हूँ। उन्होंने ये एक और सवाल मैं ले रही हूँ इसमें। उन्होंने लिखा है कि मुझे नाइटफॉल पाँच साल से होता है और पर डे होता है। नाइटफॉल ट्वेंटी फाइव डेज़ से मस्टरबेशन करने की पर डे आदत हो गई है। डे बाय डे आँख अंदर हो गई है, धस, अंदर धसती जा रही है, सिर्फ और सिर्फ पेट का साइज़ बड़ा हो गया है, बहुत ज़्यादा वीकनेस फील होती है। मेरी एज 18 साल है, अनमैरिड हूँ, वेट 65 के जी है, height 162 centimetre. Sexual thought mind से निकलते ही नहीं है, ऑलवेज माइंड में सेक्सुअल थॉट आते रहते हैं। एक्चुअली हम इनका डर्मेटोलॉजिस्ट से लिए थे treatment, two month continue Confido tablet लेने के लिए, पर कोई फ़ायदा नहीं हुआ। Thank you. ये सवाल और इसके बाद जो एक आगे सवाल है जेंट्स का, दोनों सवाल एक जैसे हैं, इसलिए मैं दोनों को दोनों का आंसर इकट्ठे कर रही हूँ, तो आपको ये वीडियो के आगे इसका सवाल भी, इसका आंसर भी मिल जाएगा। हो रहा है कि मेरी एज थर्टी वन ईयर है, मुझे लगभग पिछले ग्यारह बारह साल हो गए हैं इनकी जो प्रॉब्लम है। इन्होंने बहुत डॉक्टर और सेक्सोलॉजिस्ट को भी दिखा दिया पर कुछ फ़ायदा नहीं हुआ। एलोपैथिक, आयुर्वेदिक, होम्योपैथिक मेडिसिन भी खा ली पर कुछ फ़ायदा नहीं हुआ। मैंने अश्वगंधा, सफ़ेद मूसली, शिलाजीत भी खा लिया पर कुछ फ़ायदा नहीं हुआ। ये मत खाओ, वो मत खाओ, इन सब से परहेज भी करके मैंने देख लिया, कुछ फ़ायदा नहीं हुआ। अल्कोहल, स्मोकिंग नहीं किया। मैंने आठ ईयर पहले स्पर्म का चेक भी कराया था, बट स्पर्म काउंट लो बताया, बट मुझे ज़्यादा जानकारी नहीं थी। मुझे पैसे लेने के चक्कर में आगे पीछे करते रहे, कोई मतलब नहीं हुआ इनका। आ, इनकी प्रॉब्लम ये है, आ, इन्होंने एक चीज़ और लिखी है कि बचपन में इन्हें मस्टरबेशन करते थे पर उसे छोड़े तेरह चौदह साल हो गए। उम्र है इनकी तीस साल और तेरह चौदह साल पहले इन्होंने छोड़ दिया, यानी कि पंद्रह साल। तो किया कब था? पर कोई बात नहीं, चलो मान लेते हैं आप जो बोल रहे हो। आ, मेरे इनकी जो प्रॉब्लम है, उन्होंने लिखा है कि मेरे पेशाब में लार जैसा चिपचिपा आता है, जब भी मैं हैवी चीज़ उठाता हूँ तब भी कभी-कभी लार जैसा पानी आने लगता है और मेरा इनका लिंग सिकुड़ गया है, उसके बाद लिंग की किसी प्रकार का कोई तनाव नहीं रहता। इनका स्पर्म काउंट, स्पर्म भी जो है वाइट कलर का हो गया है और स्पर्म की जो मात्रा है, सीमन की जो मात्रा है, एक दो ड्रॉप ही आता है। इनका वेट अराउंड सिक्सटी के जी है, बहुत ही पतला हूँ। सिक्सटी के जी बहुत ज़्यादा आप थिन में नहीं आते, जो आप सोच रहे हैं कि बहुत ही पतला हूँ, वो आपका बॉडी का टोन है आई थिंक. सब खा के देख लिया पर कुछ नहीं लगता, जो सैलरी मिलती है खाने पीने में ही लगा देता हूँ, पर एक होप है कि ठीक हो जाएगा। आ, तीन साल पहले उन्होंने शादी हुई थी, पर सेक्स सेक्स से पहले लार जैसे चिपचिपा निकलता था और फिर पेशाब में टाइटनेस नहीं रहती थी, सेक्स टाइम भी बहुत कम था। तीन में इनका डिवोर्स हो गया, घर वाले सेकंड मैरिज के लिए लगे हुए हैं, लेकिन अभी इनकी बीमारी ठीक नहीं होती है, कंफ्यूज है, सेकंड मैरिज करें नहीं करें वगैरह वगैरह प्रॉब्लम है।
देखो, सबसे बड़ी बात तो ना, बहुत सारे लोग कई बार निगेटिव कमेंट करते हैं कि मैं अपने चैनल पर इस तरीके के वीडियो क्यों बनाती हूँ या ये टॉपिक बार बार क्यों आते हैं। मैं क्या करूँ, इतनी बार लोगों को समझा चुकी हूँ, उसके बाद भी लोगों के यही सवाल रहते हैं। और एक बात विश्वास मानिए कि जिस व्यक्ति को सेक्सुअल लाइफ की प्रॉब्लम रहती है उसकी मानसिक अवस्था बहुत ही बेकार होती है, वो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम में रहते हैं, बहुत तकलीफ में रहते हैं। इसीलिए शायद लोगों की हेल्प करने के उद्देश्य से शायद किसी की तो लाइफ सही हो जाए, इसलिए मैं वीडियो बना देती हूँ कि इन्होंने पे किया हुआ है, इतनी जगह दिखा चुके हैं, इतने पैसे बर्बाद कर चुके हैं, उसके बावजूद आप सोचो ना किसी व्यक्ति की कितनी मानसिक स्थिति खराब रहेगी। देखिए, आपके लिए सबसे पहले तो एक चीज़ समझ लो, आपने लिखा है कि आपने बहुत सारे आयुर्वेद, एलोपैथी, होम्योपैथी सारे डॉक्टर्स को दिखा लिया, बहुत पैसे बर्बाद कर दिए पर फ़ायदा नहीं हुआ। मैंने आपको पहले भी बताया था, आपको मतलब डायरेक्टली आपको नहीं, सभी बार बार अपने यूट्यूब वीडियोस में बताती हूँ कि जितने भी सेक्सुअल डिसऑर्डर होते हैं उसमें से 90% मानसिक होते हैं। दिमागी रूप से व्यक्ति को कुछ समस्या रहती है जिसकी वजह से उसकी सेक्स लाइफ प्रभावित होती है। और चूंकि जैसा आपने भी लिखा है कि आप कोई मेडिसिन बता दो, ज़्यादातर लोग कोई मेडिसिन से ठीक हो जाना चाहते हैं, मानने के लिए तैयार नहीं होते कि हाँ आपको कोई मानसिक समस्या है, इसलिए वो ठीक नहीं होते। आप किसी भी डॉक्टर के पास जाएं, सेक्स प्रॉब्लम वास्तव में कोई खास प्रॉब्लम होती ही नहीं है ठीक करने के लिए, लेकिन फिर भी बहुत बड़ी प्रॉब्लम होती है क्योंकि इंसान के दिमाग को ठीक करना, इंसान के सोचने के तरीके को ठीक करना दुनिया का सबसे मुश्किल काम है। तो पहली चीज़ तो आपको मानना पड़ेगा कि आपकी जो प्रॉब्लम है वो मानसिक प्रॉब्लम ज़्यादा है। अगर आप इस चीज़ को मान लोगे तो आप ठीक हो जाओगे, यदि नहीं मानोगे तो नहीं ठीक हो सकते। ठीक है, चाहे आप हज़ार रुपये पे करो, चाहे दो हज़ार पे करो, चाहे दस हज़ार लगा दो, यदि आप अपने सोचने की क्रिया को सही तरीके से नहीं करोगे तो आप कभी ठीक नहीं हो पाओगे। अब आपको करना क्या है ये समझो। दूसरी बात, आपने लिखा आपने बहुत सारी सेक्स पावर बढ़ाने वाली मेडिसिन खा ली, शिलाजीत खा लिया, अश्वगंधा खा लिया। मैंने कई बार ये चीज़ भी बता रखी है कि जितनी भी सेक्स पावर बढ़ाने की मेडिसिन होती है वो हेल्दी पर्सन के लिए होती है। अगर कोई व्यक्ति पहले से हेल्दी है तो उसको ये सारी मेडिसिन खानी चाहिए। ये बहुत हैवी मेडिसिन होती हैं, ये एक तरीके की जो सेक्स वाली ये जो रोग होते हैं जैसे धातु का जाना, ये एक तरीके की शरीर में खुजली है, एडिक्शन है। एडिक्शन को कम करने के लिए ऐसी मेडिसिन दी जानी चाहिए जो व्यक्ति को रिलैक्स करती हो, है ना, तनाव को कम कर दिया। उल्टा आप ऐसी मेडिसिन लेते हैं जो और ज़्यादा एक्साइटमेंट लेके आती हैं, और ज़्यादा एक्साइटमेंट लेके आएंगी तो वो और ज़्यादा नुकसान पहुंचाएंगी। अगर आपको किसी व्यक्ति को हाथ में खुजली होने लगे तो इंसान क्या करता है, ऐसी मेडिसिन लेता है कि खुजली ना हो। आप लोग उल्टा काम करते हैं, सेक्स की खुजली मची हुई है उसको और बढ़ाने में लगे रहते हैं। तो कृपया करके ऐसा मत करें। ये सारी मेडिसिन उन लोगों के लिए होती हैं जो उनकी सेक्सुअल लाइफ ऑलरेडी हेल्दी है। आपको करना क्या है, आप पहली चीज़ तो मेडिटेशन के ऊपर बहुत ज़्यादा ध्यान दीजिए, पहली चीज़ सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। दूसरी चीज़, अपने धैर्य को बनाए रखिए।
सेक्सुअल प्रॉब्लम को ठीक होने में कम से कम एक साल लगने वाला है, ये ध्यान रखिए, कम से कम एक साल है। इम्प्रूवमेंट आपको दो तीन महीने में दिख जाएगा, ठीक है। आपने लिखा है कि आपने मस्टरबेशन छोड़ दिया, पर जहां तक मैं समझ सकती हूँ कि आपने मस्टरबेशन छोड़ा नहीं है, आपको मस्टरबेशन छोड़ना पड़ा है। शरीर में इतनी ज़्यादा कमजोरी आ गई कि अब आप मस्टरबेशन कर ही नहीं पाते हैं। डिफरेंस होता है दोनों चीज़ों में, एक करना खुशी से करना कि हाँ ठीक है एडिक्शन है, करते हैं ऑर्गाज्म आता है। एक होता है कर ही नहीं पाना क्योंकि शरीर में कोई एक्साइटमेंट ही नहीं आ रहा है। दोनों डिफरेंस होते हैं, दोनों का ट्रीटमेंट अलग होता है। तो प्लीज़ इस चीज़ को समझिए, ठीक है। पहली चीज़ तो आपको मेडिटेशन करना पड़ेगा, थोड़ा सा प्रयास करिए अपने दिमाग को एक जगह पे नियंत्रित करने के लिए। दूसरी चीज़, प्रतिदिन किताब पढ़ने की आदत डालिए। कोई आपको रामायण महाभारत नहीं पढ़नी है, मतलब वो पढ़ने की इच्छा हो तो उनको भी पढ़ सकते हैं। आप कोई नॉवल पढ़िए, किताबें पढ़िए, ठीक है। अच्छे राइटर्स की इतनी सारी किताबें हैं। अगर आपको हिंदी पसंद है तो आप मुंशी प्रेमचंद की, योगेंद्र नाथ की, आप रविन्द्रनाथ टैगोर की, और भी जितनी सुमित्रानंदन पंत की, इन लोगों की कविताएं, किताबें, इनके व्यंग, मतलब जिसने व्यंग लिखे हो, ये मत कर देना कि इन्होंने कोई व्यंग नहीं लिखा कभी, मतलब जिसकी जो कहानियां पढ़ने का इंटरेस्ट है तो कहानियां पढ़ो, व्यंग पढ़ो, लेख पढ़ो, आर्टिकल पढ़ो, पढ़ने की हैबिट डालो। एक घंटे घड़ी लगाकर, टाइमर लगाकर कि अगले साठ मिनट के लिए मुझे किताब पढ़नी है, कोई सिलेबस वाली किताब नहीं, ठीक है, कोई नॉलेज वाली किताब पढ़नी है, आप उसको पढ़ने की आदत डालो। पढ़ाई के लिए मैं हमेशा इसलिए प्रमोट करती हूँ क्योंकि जब आप टाइमर लगा के पढ़ते हो तो पढ़ने से आपके दिमाग का जो कंसंट्रेशन है वो अच्छा होता है। अगर कोई व्यक्ति एक घंटे के लिए किसी पर्टिकुलर चीज़ के ऊपर कंसंट्रेट कर सकता है तो उसको सेक्सुअल प्रॉब्लम बहुत कम हो जाएंगी, ये ध्यान रखो। कंसंट्रेशन जहां आपका होगा अच्छी चीज़ों पे, बुरी चीज़ों पे कंसंट्रेशन करना बहुत आसान काम है, कोई भी कर लेता है। पॉर्न मूवीज लोग तीन तीन चार चार घंटे देख लेते हैं, पूरी रात रात भर जाग के लोग मोबाइल का डाटा अपना खर्च करके उटपटांग हरकतें कर लेते हैं, लेकिन जो सही चीज़ है उसमें टाइम लगता है। हम लोग अपनी किताबें पढ़ने के लिए जाते हैं या कोई भी व्यक्ति जब अपने सिलेबस की किताबें पढ़ने के लिए जाता है तो दो पन्ने पढ़े नहीं कि लोगों को नींद आ जाती है। तो आपको अपने पढ़ने की जो हैबिट है उसको इम्प्रूव करना पड़ेगा, ठीक है। तीसरी चीज़, इतनी सारी जो मेडिसिन आप खा रहे हो, खाने पीने पे इतना सारा ध्यान दे रहे हो, उसकी कोई ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। खाना बहुत ही सिंपल रखो, कम घी तेल मिर्च मसाले का, घी भी कम हो, तेल भी कम हो, मिर्च कम हो, मसाले मसाले मतलब जो प्याज लहसुन का मसाला बनता है, जो घर के मसाले होते हैं वो तो आप डालो, हल्दी जीरा मिर्च नमक ये सब तो डालना है आपको। जो भुनी हुई चीज़ें होती हैं, प्याज लहसुन का जो बघार लगाते हैं, मिर्ची का बघार लगाते हैं, वो आप बंद करो। सात्विक भोजन किया करो, हरी सब्जियां ज़्यादा से ज़्यादा खाओ, पर डे आपको फ्रूट्स खाने हैं।
<coughs> सॉरी <laughs> बर्ब हो गया। पर डे आपको फ्रूट्स ज़रूर खाने हैं। फ्रूट्स में भी पेशेंस मत खोना, एक दिन में सारे फ्रूट्स खा लिए, एक फ्रूट पर डे खाना है। एक साल के लिए आपको आइडियल लाइफ स्टाइल जीनी है। अगर एक साल आपने जी ली तो आप आगे की पूरी ज़िंदगी अपनी सुधार दोगे। यदि नहीं जी पाए तो फिर कोई मतलब नहीं है, कुछ समय बाद और डिप्रेशन में आ जाओगे। वैसे भी डिप्रेशन वाली जो आबादी है वो बहुत ज़्यादा है इंडिया में, और सेक्सुअल डिप्रेशन वाली आबादी तो बहुत ही ज़्यादा है। तो प्लीज़ ये वाली लाइफ स्टाइल फॉलो करो, कोई मेडिसिन के चक्कर में मत पड़ो। अपने दिमाग को रिलैक्स करने के लिए, नींद अच्छी लाने के लिए आप तगर का टैबलेट का इस्तेमाल करो। दो गोली रात को सोते समय तगर की खाया करो। तगर टैबलेट होती है, दो दो गोली सुबह शाम खाना खाएं, दो गोली रोज रात को सोते समय आप लिया करो, तो इससे आपको नींद अच्छी आएगी, दिमाग आपका रिलैक्स रहेगा। ब्राह्मी वटी, ब्राह्मी वटी भी दिमाग को पावर देने का काम करती है, न्यूरोटॉनिक मेडिसिन होती है, आपके न्यूरॉन में ताकत देने का काम करती है। तो ब्राह्मी वटी एक एक गोली सुबह शाम खाना खाने के बाद खानी है। एक एक गोली सुबह शाम खाना खाने के बाद ब्राह्मी वटी खानी है। सुबह सुबह खाली पेट अविपत्तिकर चूर्ण लेना है। अविपत्तिकर चूर्ण आधा चम्मच या एक चम्मच की मात्रा में, आधा चम्मच भी ले सकते हैं, फायदा लगे और बढ़ाना हो कोई दिक्कत हो तो मैक्सिमम एक चम्मच तक ले सकते हैं, उससे ज़्यादा नहीं बढ़ाना है। आधे चम्मच या एक चम्मच की मात्रा में सुबह सुबह आपको खाली पेट अविपत्तिकर चूर्ण लेना है। ये जो पूरा मेडिसिन का कोर्स है आप लगातार तीन महीने तक फॉलो करिए। तीन महीने में आपकी लाइफ स्टाइल अगर आप हेल्दी रखोगे, अपने दिमाग के ऊपर काम करना चालू करोगे, तो तीन महीने के बाद आपको मेडिसिन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन हेल्दी लाइफ स्टाइल आपको एक साल तक फॉलो करनी है। आप चाहे जितना बोलो कि आप स्मोकिंग नहीं करते, आपने कोई कुछ नहीं किया, हो सकता है आपको स्मोकिंग का एडिक्शन ना हो, अल्कोहल का एडिक्शन ना हो, लेकिन आपके थॉट्स दिमाग में ज़रूर गड़बड़ हैं। इस चीज़ को मान लोगे कि हाँ कुछ प्रॉब्लम है तो ठीक हो जाओगे। प्रॉब्लम ही नहीं मानोगे, ऑफेंड हो जाओगे कि मेरे दिमाग में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं बिल्कुल फिट हूँ, कोई बीमारी है मुझे, कुछ ऐसी बीमारी है, कुछ वैसी बीमारी है, तो कोई डॉक्टर आपको ठीक नहीं करने वाला। ठीक है, चलो यार ये सवाल हो गया। इसके बाद अगला सवाल एक और लेती हूँ। इसके बाद का सवाल बहुत इंटरेस्टिंग था, इन्होंने बहुत सारी प्रॉब्लम है। इन्होंने लिखा है I was tested for vitamin D and vitamin B twelve deficiency. ये जो पेशेंट है इनको विटामिन डी और विटामिन बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी है। इन्होंने एलोपैथी के सप्लीमेंट भी लिए, आ, लेकिन उससे कोई खास इंप्रूवमेंट नहीं हुआ है, मतलब थोड़ा सा इंप्रूवमेंट हुआ है, ज़्यादा इंप्रूवमेंट नहीं हुआ। I was also advise capsule Niftan 100 mg for epididymitis infection for 6 months. Presently not taking any drug. After urinating, I still feel that some urine remained in the bladder. Sensation feeling. Prostate is normal about 20 gram. Report enclosed. Report इन्होंने मुझे भेज दिए। मतलब इनको जब पेशाब करने के लिए जाते हैं तो उसके बाद इनको ऐसा लगता है कि एक बार में पूरी तरीके से यूरिन पास नहीं हुई है। जो फीलिंग आती है ना कि थोड़ा सा कुछ यूरिन अंदर है, वो वाली इनको फीलिंग आती है। प्रोस्टेट की साइज इनकी नॉर्मल है।
Now I feel that my muscle are breaking. इनको ऐसा लगता है कि इनकी हड्डियां और मसल्स बिल्कुल टूट रहे हैं। इनको कमर में, इनको बैक पेन भी होता है, जॉइंट्स में से कट कट की आवाज़ आती है। Belly muscles are not strong, पेट की जो मसल्स होती हैं वो काफ़ी ढीली हो गई हैं, थकावट महसूस होती है, स्लीप नहीं आती। इन्होंने अपनी कोलेस्ट्रॉल की रिपोर्ट भेजी है जिसमें से ट्राइग्लिसराइड की थोड़ी सी प्रॉब्लम है, बाकी सब नॉर्मल है। और फर्स्ट स्टेज की पाइल्स प्रॉब्लम आई है, not so severe, dullness on face वगैरह वगैरह। आयुर्वेद की ये दवाई ले रहे हैं, उसमें चंद्रप्रभावटी, पुनर्नवादी मंडूर, गिलोय घनवटी, काचनार गुग्गुल, और तीन महीने से ले रहे हैं। थोड़ा इंप्रूवमेंट है, ज़्यादा इंप्रूवमेंट नहीं है, कोई खास प्रॉब्लम आपको नहीं है। सिंपल सा आपको ट्रीटमेंट बता रही हूँ, बहुत ही सिंपल सा ट्रीटमेंट बताऊंगी आपको। आप क्या करिए, दोनों बार सुबह शाम ये जो आयुर्वेदिक मेडिसिन ले रहे हैं उसके साथ में ही सुबह शाम खाना खाने के बाद रासना सप्तक क्वाथ आपको लेना है। रासना सप्तक क्वाथ दस दस एम एल की मात्रा में सुबह शाम खाना खाने के बाद आपको लेना है। रात को सोते समय पाँच एम एल की मात्रा में, पाँच एम एल की मात्रा में कैस्टर ऑयल, एरंड तेल आपको लेना है। केवल पाँच एम एल की मात्रा में लीजिएगा क्योंकि आपको ऑलरेडी कोलेस्ट्रॉल की प्रॉब्लम है, ट्राइग्लिसराइड की प्रॉब्लम है, ठीक है। पाँच एम एल की मात्रा में आपको रात को सोते वक्त कैस्टर ऑयल लेना है, ठीक। दो चीजें हुई। दोनों टाइम खाना खाने के बाद, सुबह शाम खाना खाने के बाद अग्नि तुंडी वटी, अग्नि तुंडी वटी टैबलेट फॉर्म में आएगी, दो दो गोलियां अग्नि तुंडी वटी की दो दो टैबलेट पीस कर गुनगुने पानी के साथ खाना खाने के बाद आपको लेनी है। रासना सप्तक क्वाथ और अग्नि तुंडी वटी दोनों ही खाना खाने के बाद है, दोनों ही साथ में ली जा सकती हैं, ठीक है। कोई ऐसी दिक्कत नहीं है कि आप इनको अलग अलग लें, एक दो मिनट के अंतर से आप दोनों मेडिसिन ले सकते हैं, ठीक है। बहुत कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, आपकी सारी रिपोर्ट्स ठीक है, आपके शरीर में केवल वातज दृष्टि हो रखी है, आपकी अग्नि कमज़ोर है। एक बार आपकी अग्नि सही आएगी तो सारा विटामिन डी और विटामिन बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी है वो आपकी सही हो जाएगी, और जो यूरिन वाली प्रॉब्लम है वो कैस्टर ऑयल से आपकी ठीक हो जाएगी। शरीर में डलनेस है, कमजोरी है, मसल्स वीकनेस है, ये सारी के लिए ऑलरेडी आप काफ़ी सारी मेडिसिन ले रहे हैं, गुग्गुल के कंटेंट है काफ़ी अच्छे हैं, तो आपको दूसरा कुछ चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। ये दो मेडिसिन आप पंद्रह दिन के लिए लीजिए। एक चीज़ ध्यान रखिए, जो कैस्टर ऑयल है वो केवल आपको एक हफ्ते लेना है, ठीक है। एक हफ्ते तक लगातार आपको लेना है, पाँच एम एल की मात्रा में रात को सोते समय लेना है, और कैस्टर ऑयल गर्म पानी से लीजिएगा, एक गिलास गर्म पानी से, ठीक है। आपका जो यूरिन की जो प्रॉब्लम है वो आपकी सही हो जाएगी, कोई आपको दुनिया भर की मेडिसिन लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। चलो ये दोनों सवाल हो गए, नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी, तब तक के लिए stay healthy and be happy, good bye.